आपको अपने जीवन में साफ साफ आंकलन करना चाहिए कि आपका कितना जीवन बाहर आपके आसपास से चल रहा है और उसमें से कितना बस आपकी मानसिक संरचना है। ये ऐसी चीज है जिसके बीच आपको स्पष्ट विभाजन करना होगा। अभी हम यहाँ बैठे हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है और मैं अपने भीतर क्या कर रहा हूँ। अगर आप ये स्पष्ट विभाजन करते हैं, मेरे दिमाग में क्या चल रहा है और मेरे आसपास क्या हो रहा है, ये दो चीजें अलग अलग हैं, है ना? यहाँ जो भी होता है आप प्रतिक्रिया कर सकते हैं और आप सोच सकते हैं कि ये दो चीजें एक ही हैं। अभी कोई आपको बेवकूफ कहने वाला है, मैं कहूँगा। अब आपके भीतर जो होता है वो आपका है। बेवकूफ शब्द मेरा है, लेकिन आपके भीतर जो होता है वो आपका है, है ना? हाँ या नहीं? क्योंकि बेवकूफ शब्द से किसी भी तरह की चोट नहीं लगती, ये बुलेट नहीं है। जिस तरह से आप प्रतिक्रिया करते हैं सिर्फ उसी के मुताबिक चीजें होती हैं। आपको अपने जीवन में यह अंतर स्थापित करना होगा, मेरा क्या है, मैं क्या कर रहा हूं और दुनिया मेरे साथ क्या कर रही है। अगर आप इस पर गौर करें तो दुनिया आपके साथ शायद ही कुछ कर रही है। ज्यादातर समय ये आप में इंटरेस्टेड भी नहीं है। ज्यादातर चीजें आपकी खुद की हैं और आप सोचते हैं कि दुनिया आपके साथ ये सब कर रही है। आया नहीं? अगर आप इस अंतर को स्थापित कर लेते हैं कि वो सब बकवास जो मैं हूं उसमें मेरा कितना योगदान है और दुनिया का कितना योगदान है, तो आप पाएंगे कि दुनिया बहुत कम कर रही है, बहुत कम। बाकी सब आपका है। अब आपका जो है, अगर आप उसका जिम्मा ले लेते हैं तो आपका जीवन अट्ठानवे प्रतिशत रूपांतरित हो जाएगा।
Two percent leave it to me, I'll take care of it for you.
दो प्रतिशत मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं उसका ख्याल रखूंगा। हाँ, ये बहुत आसान है, लेकिन इस अंतर को स्थापित नहीं किया गया है। लोग अंदर बाहर हो रहे हैं। हर छोटी चीज जो होती है उसके लिए भीतर लाखों चीजें होती हैं, है ना? शरीर रूपी ये रासायनिक सूप हर छोटी चीज के प्रति रिस्पॉन्ड करता है। हर विचार, हर धारणा, हर भावना, हर स्पंदन जो आप पैदा करते हैं, ये रिस्पॉन्ड कर रहा है। अब आपके पास एक शानदार सूप है या घटिया सूप है, ये इस पर निर्भर करता है कि आप सूप बनाने पर कितना ध्यान देते हैं, है ना? अगर आप जानते हैं कि ये आपका काम है तो आप अपना काम वैसे करेंगे जैसे आप इसे चाहते हैं। अगर आप ये नहीं पहचानते कि ये मेरा काम है तो ये बेतरतीब होगा और संयोग से होगा।